ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर KM SINHA और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिए, आज हम बात करेंगे 11 July 2023 का dainik rashifal और आपकी सुविधा के लिए पंचांग को डिस्प्ले में दिखाया जा रहा है। कल श्रावण कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि रहेगी और चंद्रमा का जो गोचर रहेगा वो अश्वनी नक्षत्र में सात बज के चार मिनट संध्या काल तक रहेगा और चंद्रमा मेष राशि में रहेंगे और अश्वनी नक्षत्र में ही चंद्रमा का गोचर संपूर्ण दिन लगभग लगभग रहेगा और सात बज के चार मिनट के बाद रात्रि ये भरणी नक्षत्र में चले जाएंगे, लेकिन चंद्रमा अपना राशि कल के दिन चेंज नहीं करने वाला है। तो आइए हम समझते हैं प्रत्येक लगन पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है और शुरुआत करते हैं मेष लग्न से। देखिए, मेष लग्न वाले जातकों को स्वास्थ्य संबंधित किसी प्रकार की परेशानी हो सकती है। किसी बात को लेकर जीवन साथी के साथ मतभेद की स्थिति भी हो सकती है। प्रेम प्रसंग के लिए आज का दिन आपका सामान्य रहने वाला है। कार्य क्षेत्र में आपके जो गुप्त शत्रु हैं वो आप पर हावी हो सकते हैं। भाग्य का आंशिक रूप से सहयोग मिलने वाला है, इसलिए शेयर, सट्टा, लॉटरी इत्यादि से बहुत ज्यादा दूर रहिए। आर्थिक क्षेत्र में आपको सफलता जरूर मिलते हुए दिख रही है और कल का जो शुभ अंक है वो 9 है और जो शुभ रंग बन रहा है वो पीला कलर बनकर आ रहा है। कल का दिन ओवरऑल 78% तक मुझे अच्छा दिख रहा है और उपाय के लिए सफेद रंग के वस्तुओं का दान कीजिए। बुध के बीज मंत्र का जाप करते हैं तो कल का दिन अति उत्तम रहने वाला है। अब हम वृषभ लगन की बात करते हैं। देखिए, वृषभ लगन वाले जातकों का जो दिन रहेगा पहले से स्वास्थ्य को लेकर अच्छा दिखाई दे रहा है। हालांकि माता के स्वास्थ्य को लेकर कुछ चिंताएं जरूर रहेंगी। परिवार में बड़े भाई बहनों के साथ विवाद होने की संभावना कल के दिन दिख रही है। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा और आय के साधन जो रहेंगे वो बढ़ेंगे। आर्थिक क्षेत्र में किया गया जो भी प्रयास है आपका सार्थक रहने वाला है और कल का जो दिन रहने वाला है व्यवसाय में कुछ रुकावटों के बाद काम बनेंगे, इसलिए परेशान मत होइएगा। और किसी प्रकार का भी नया निवेश चाहते हैं तो उस निवेश को कल नहीं करें। कल का शुभ अंक 3 और शुभ रंग आसमानी आ रहा है और ओवरऑल 90% दिन अच्छा ही बीतेगा।
उपाय के लिए शनिदेव की आराधना अगर आप करते हैं और ओम नमः शिवाय का जाप करते हैं या शिवलिंग पर ओम नमः शिवाय बोलते हुए जल को अर्पित करते हैं तो आपका दिन अत्यंत अच्छा रहेगा। अगले लग्न की बात करें अर्थात मिथुन लग्न। देखिए, मिथुन लग्न वाले जातकों को स्वास्थ्य में पहले से सुधार होने की संभावना दिख रही है और जीवन साथी का सहयोग भी मिलेगा, लेकिन किसी बात को लेकर किसी के साथ वाद विवाद होने की संभावना बढ़ सकती है। धन संपत्ति के लिए आज का दिन आपका सामान्य रहने वाला है। आय के साधन के लिए थोड़ी अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। और ओवरऑल कहा जाए तो प्रेम प्रसंग में आज का दिन शुभ है, अच्छा मैं कहूंगा। कार्य क्षेत्र में कुछ रुकावटों के बाद ही काम बनने वाली है, इसलिए पेशेंसली काम कीजिएगा। कल का शुभ अंक 5 और शुभ रंग आसमानी आ रहा है। कुल मिलाकर 90% तक का जो दिन रहने वाला है आपके लिए अच्छा है। विष्णु सहस्त्रनाम का जाप करें और दारिद्र्य दुख दहनाय नमः शिवाय का अगर आप पाठ कर लेते हैं तो आपके लिए अत्यंत अच्छा रहने वाला है। अगले लग्न की बात करते हैं, कर्क लग्न। देखिए, कर्क लगन वाले जातकों का स्वास्थ्य जो रहेगा वो अच्छा रहने वाला है। मानसिक तनाव हालांकि थोड़ा बहुत रहेगा, लेकिन परिवार में खुशियों का वातावरण रहने के कारण मानसिक तनाव भी कम हो जाएगा। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा। प्रेम प्रसंग के लिए जो दिन रहने वाला बहुत ही अच्छा रहेगा। धन के क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी और लेकिन आपको थोड़ी मेहनत कल करनी पड़ सकती है धन के संचार करने के लिए, लेकिन धन योग कल अच्छा चार्ट में दिखाई दे रहा है। परिवार में, समाज में मान पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी। शुभ अंक 1 और शुभ रंग जो है सफेद बनकर आ रहा है। कल का दिन ओवरऑल 82% तक मुझे अच्छा दिख रहा है और कल के दिन वटुक भैरव मंत्र का जाप करें और साथ ही गणेश जी की आराधना कर लेते हैं तो दिन आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है। सिंह लग्न की बात करते हैं, अगला लगन सिंह लग्न। देखिए, सिंह लग्न वाले जातकों का जो स्वास्थ्य रहेगा वो अच्छा होगा, उसमें सुधार होते हुए मैं देख पा रहा हूं। और परिवार के साथ दिन जो रहेगा वो अच्छा बीतने वाला है। जीवन साथी के साथ हालांकि किसी बात को लेकर मतभेद की संभावना भी रहेगी। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक मेहनत करना पड़ेगा, उसके बाद ही कार्य बनेंगे। व्यवसाय को लेकर आपको कुछ रुकावटों का सामना भी कल के दिन दिखाई दे रहा है, लेकिन आर्थिक स्थिति जो रहेगी वो अच्छी रहेगी। सबसे बड़ी चीज है कि फाइनेंस अच्छा रहेगा और प्रेम प्रसंग के लिए जो दिन रहने वाला है वो एवरेज रहेगा, ना ही पॉजिटिव ना ही निगेटिव, एवरेज रहने वाला है। शुभ अंक एक और शुभ रंग जो है वो काला बनकर आ रहा है और कल का दिन छियासी प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। दिन को श्रेष्ठ करने के लिए दुर्गा कवच का अगर आप पाठ करके यात्रा करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा और साथ में भगवान गणेश जी की आराधना कीजिए, उनकी आरती कीजिए तो आपका दिन और अच्छा बनेगा। अगले लग्न की बात करें कन्या लग्न। कन्या लगन वाले जातकों को स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा कल के दिन सचेत रहना चाहिए, क्योंकि शरीर में थोड़ी आलस्यता भी बढ़ेगी और थोड़ा सा मानसिक तनाव भी रहेगा और जीवन साथी के साथ भी जो मनमुटाव की स्थिति रहेगी वो बढ़ जाएगी। आय के साधन के लिए थोड़ा मेहनत करने की आवश्यकता कल के दिन दिखाई दे रही है। कोर्ट कचहरी के मामले में अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे, यानी न्यायिक मामलों के लिए अच्छा है, लेकिन पारिवारिक जीवन में थोड़ी परेशानी कल के दिन दिख रही है। कार्य क्षेत्र में कुछ रुकावटों के बाद कार्य संपन्न होगा और परिवार में खुशियों का वातावरण भी कल रहने वाला है। शुभ अंक चार और जो शुभ रंग है वो स्लेटी आ रहा है। कल कुल मिलाकर कहा जाए तो दिन अस्सी प्रतिशत तक फिर भी अच्छा रहेगा। और शनि के बीज मंत्र का अगर आप जाप कर लेते हैं, शनिदेव से प्रार्थना कीजिए और गौ माता की अगर सेवा कर लेते हैं तो आपका दिन अति उत्तम हो जाएगा। अगले लग्न की बात करते हैं, तुला लग्न। देखिए, कल स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा, परिवार में खुशियों का माहौल भी बनने वाला है और साथ में संतान से सुख की प्राप्ति भी मिलेगी। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर मतभेद हो सकते हैं और धन संपत्ति की स्थिति जो रहेगी वो यथावत बनती हुई दिखाई दे रही है। भाग्य का साथ आपको मिलेगा, शेयर सट्टा लॉटरी इत्यादि में आपको लाभ की स्थिति मिलेगी। कार्य क्षेत्र में ज्यादा परिश्रम करने के बाद सफलता मिलते हुए मुझे दिखाई दे रही है। कल का जो शुभ अंक है वो नौ है और जो शुभ रंग है वो पीला बनकर आ रहा है। और कल का दिन ओवरऑल अगर मैं देखूं तो सतहत्तर प्रतिशत तक फिर भी अच्छा रहेगा। कल के दिन गायत्री मंत्र का अगर आप जाप करते हैं, पीले रंग के वस्त्रों को धारण करते हैं तो अत्यंत अच्छा रहेगा। अगले लग्न की बात करते हैं, वृश्चिक लग्न। देखिए, वृश्चिक लग्न वाले जातकों का जो स्वास्थ्य रहेगा वो कल अच्छा रहेगा। शरीर में ऊर्जा का संचार बढ़ेगा, परिवार में जो खुशियां हैं वो बनी रहेगी और भाग्य आपके पक्ष में रहेगा। इस कारण शेयर सट्टा लॉटरी में भी लाभ आप कमा पाएंगे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिलते हुए देख पा रहा हूं। अचानक यात्राओं के योग जरूर बन रहे हैं, जिसके कारण आपको परिवार से दूर जाने की स्थिति बन सकती है।
लेकिन वाहन चलाते समय थोड़ा सा सावधानी बरतिए, नहीं तो किसी प्रकार का चोट चपेट लगने की संभावना भी मैं कल के दिन देख पा रहा हूं। कल का शुभ अंक तीन और जो शुभ रंग है वो आसमानी आ रहा है और 80% तक का दिन फिर भी अच्छा रहेगा। शनि का जो बीज मंत्र होता है उसको जाप कीजिए। दुर्गा कवच का पाठ करने के बाद अगर कोई भी कार्य प्रारंभ करेंगे तो आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है। अगले लग्न की बात करते हैं, धनु लग्न। देखिए, धनु लग्न वाले जातकों को अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए। परिवार में सुख शांति का माहौल हालांकि बना रहेगा जीवन साथी के साथ, लेकिन किसी बात को लेकर वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। कार्य क्षेत्र में आपको पूर्ण सफलता मिलता हुआ कल के दिन मैं चेक कर पा रहा हूं, जिससे आपके मान, पद और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। इसके अलावा विद्यार्थी वर्गों के लिए अगर कहा जाए तो आज का दिन अति उत्तम है। किसी भी कार्य को करेंगे तो आपके लिए अच्छा है और प्रेम प्रसंग सामान्य रहेगा। शुभ अंक नौ और शुभ रंग जो है वो रक्त लाल बनकर आ रहा है। कल का दिन कुल मिलाकर बयासी फीसदी तक अच्छा रहेगा। दुर्गा कवच का पाठ करके और आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करके अगर आप घर से बाहर निकलते हैं तो सारे जो निगेटिविटी है वो खत्म हो जाएगी। अगले लग्न की बात करते हैं, मकर लग्न। देखिए, मकर लग्न वाले जातकों का जो स्वास्थ्य है वो अच्छा रहेगा, लेकिन शरीर में एसिडिटी थोड़ी बढ़ सकती है कल के दिन। किसी बात को लेकर जीवन साथी से वाद विवाद की स्थिति भी बनेगी और प्रेम प्रसंग के लिए जो दिन है वो बहुत सामान्य रहने वाला है। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक मेहनत करने के बाद सफलता मिलेगी और इसलिए बहुत ज्यादा आप अपने आप को ऑप्टिमिस्टिक मत रहिएगा, बहुत मेहनत करने के बाद ही सफलता मिलेगी। और किसी व्यक्ति को ना ही कल के दिन धन देना चाहिए, ना ही किसी से धन लेना चाहिए। और भाग्य का सहयोग मिलेगा। कल का शुभ अंक नौ और शुभ रंग स्लेटी आ रहा है। पचहत्तर प्रतिशत तक का दिन अच्छा रहेगा। और गणेश जी की अगर आप आराधना करते हैं और दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं तो कल का दिन आपके लिए और अच्छा होगा। अगले लग्न की बात करते हैं, कुंभ लग्न। देखिए, कुंभ लग्न वाले जातकों को स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए। गले से संबंधित किसी प्रकार की परेशानी कल के दिन होते हुए मैं देख पा रहा हूं। जीवन साथी का जो साथ है वो मधुर संबंध आपके बने रहेंगे और भाग्य का भी सहयोग आपको मिलेगा। नौकरी व्यवसाय के क्षेत्र में रुके हुए कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होते हुए मैं स्पष्ट रूप से देख पा रहा हूं। वाणी पर संयमित रखिए, नहीं तो वाद विवाद बहुत ज्यादा बढ़ सकता है और ये वाद विवाद परिवार में अगर हो गया तो मानसिक तनाव बहुत तेजी से बढ़ जाएगा। कल का शुभ अंक दो और जो शुभ रंग है वो हरा बनकर आ रहा है और बहत्तर फीसदी तक का समय आपके लिए अच्छा रहेगा।
पीले रंग की वस्तुओं का अगर आप दान करते हैं और शुक्र का बीज मंत्र कर लेते हैं तो कल का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। अंतिम लग्न की बात करते हैं, मीन लग्न। देखिए, मीन लग्न वाले जातकों का जो स्वास्थ्य रहेगा वो सामान्य से अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। प्रेम प्रसंग के लिए भी जो दिन रहेगा वो बड़ी बहुत ही अच्छा होता हुआ मैं देख पा रहा हूँ। नौकरी व्यवसाय के क्षेत्र में उन्नति के योग बन रहे हैं और आर्थिक उन्नति के लिए आज का दिन जो रहने वाला आपके लिए अच्छा रहेगा या कहा जाए सामान्य रहने वाला है। विद्यार्थी वर्ग को अधिक मेहनत करने के बाद सफलता मिलेगी, लेकिन फिर भी भाग्य आपके साथ रहने वाला है। धार्मिक कार्यों में कुछ रुकावटों के बाद काम बनेंगे। कल का शुभ अंक चार और जो शुभ रंग बन रहा है वो सफेद बन रहा है। कुल मिलाकर कल का दिन अड़सठ प्रतिशत तक ही केवल अच्छा रहेगा। गणेश जी की केवल आराधना कीजिए और गौ माता की सेवा कीजिए, जिससे कि कल का दिन आपके लिए श्रेष्ठ बन जाए। तो ये था पूरा mesh se lekar meen लग्न वाले जातकों का कल 11 जुलाई आषाढ़ कृष्ण पक्ष नवमी का दिन। तो अभी के लिए इतना ही। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर KM SINHA. ओम नमः शिवाय।